नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि इस वक्त पूरे ही देश भर में राजनीतिक गलियारों में हलचल मची हुई है आगामी लोकसभा चुनाव के चलते। साल 2024 में ये चुनाव होने वाले हैं, लेकिन इससे पहले सियासत तेज है आगामी विधानसभा चुनाव के चलते। दिसंबर के महीने में गुजरात और हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं और साल 2023 में अन्य राज्यों में विधानसभा चुनाव होना बाकी है। ऐसे में देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ पूरा ही विपक्ष खड़ा हो चुका है। एकजुटता का वह संदेश देते हुए नजर आ रहे हैं और कह दिया है कि भारतीय जनता पार्टी को हराना है तो सभी को एक होना पड़ेगा। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी की जो पावर है यहाँ पर इतनी बढ़ चुकी है कि पूरे ही विपक्ष को अब एकजुट होना पड़ रहा है। देखना होगा कि आखिरकार साल 2024 में परिणाम क्या होंगे। लेकिन इससे पहले गौर करना चाहेंगे गुजरात के विधानसभा चुनाव की तरफ। दरअसल आपको बता दें कि देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति महामहिम पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति draupadi murmu जी अब जल्द ही कई बड़े ऐलान कर सकती हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि जहां एक तरफ आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal गुजरात में जीत हासिल करने के लिए डंके की चोट पर कई बड़े ऐलान कर रहे हैं, तो वहीं पीएम नरेंद्र मोदी के लिए वह खतरे की घंटी बन चुके हैं। ऐसे में पीएम नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति draupadi murmu जल्द ही गुजरात का दौरा करने के लिए तैयार हैं और आखिरकार वहां पर क्या कुछ अहम ऐलान किए जा सकते हैं ये वक्त के साथ पता चलेगा। दरअसल आपको बता दें मौका बहुत ही खास है, ये मौका है gandhi jayanti के मौके का। 2 अक्टूबर के दिन देश की 15वीं राष्ट्रपति draupadi murmu जी गुजरात में नजर आएंगी। गुजरात में वह क्या कुछ ऐलान कर सकती हैं इसका इंतजार अभी फिलहाल सभी को करना होगा। जी हां, आपको बता दें कि arvindkejriwal डंके की चोट पर ऐलान कर रहे हैं। यहां पर 182 सीट जीतने का लक्ष्य यहां पर बना लिया है bjp ने, लेकिन वहीं arvindkejriwal भी कम नहीं पड़ रहे हैं। आपको बता दें कि गुजरात दौरे पर 2 से 3 अक्टूबर को नजर आएंगी देश की राष्ट्रपति, मेहमान वह बनेंगी और इसको लेकर प्रशासन ने तैयारियां जोरों शोरों से शुरू कर दी हैं। 2 अक्टूबर को गुजरात पहुंचेंगी, अहमदाबाद स्थित साबरमती आश्रम का दौरा करेंगी और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को नमन भी करेंगी। लेकिन इसके बाद वह गांधीनगर में नए सिविल हॉस्पिटल की आधारशिला भी रखेंगी। इतना ही नहीं, दौरे के दौरान तमाम प्रोटोकॉल और सुनिश्चित करने के लिए स्थानीय प्रशासन को अलर्ट कर दिया गया है। जी हाँ, मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल उनका स्वागत करने वाले हैं। 17 जुलाई को वह लास्ट टाइम गुजरात गई थी और अब वह एक बार फिर से गुजरात जाने वाली हैं। ऐसे में आपको बता दें कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दौरे पर नजर आएंगी, लेकिन उनसे पहले प्रधानमंत्री दौरे पर नजर आएंगे। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री सूरत, भावनगर, अहमदाबाद, अंबाजी में कई कार्यक्रमों का हिस्सा बनेंगे। वहीं गृह राज्य गुजरात को कई बड़ी भेंट भी देंगे और वहीं वंदे मातरम एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत से लेकर अहमदाबाद मेट्रो के लोकार्पण के बड़े-बड़े कार्यक्रमों का वह हिस्सा भी बनेंगे। इस तरीके से देखा जाए तो गुजरात मॉडल को और भी ज्यादा विकसित करते हुए नजर आएंगे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, जो arvind kejriwal के लिए वाकई में कोई झटके से कम नहीं माना जा सकता है। arvind kejriwal ने डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और राघव चड्ढा को भी गुजरात भेज दिया है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार आने वाले समय में यहाँ पर राष्ट्रपति के क्या कुछ ऐलान होते हैं और जीत किसकी होती है। इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next9news।